एक शराबी अपने शराब पीने के के लिए क्या क्या तर्क देता है, आइए देखिए वीडियो में। पहला है कि वो बोलता है इकोनॉमिक ग्रोथ कर रहा हूँ मैं मतलब अगर आप उसको बोलेंगे कि शराब क्यों पी रहे हैं तो बोलेगा कि नहीं, आपका अर्थव्यवस्था जो है एंड अपना देश का अर्थव्यवस्था बढ़ा रहा हूँ। दूसरा, टेंशन बहुत है और तीसरा है वो हर एक ब्रांड के शराब का मज़ा लेना चाहता है। जापान में कुछ दिन पहले शिंजो आबे जो उनके राष्ट्रपति थे पहले, उनकी हत्या हो गई। अभी जापान के सरकार ने नियम निकाला कि नहीं नहीं, हमारे देश की अर्थव्यवस्था थोड़ी ठीक ठाक नहीं है तो आप खूब दारू पीजिए। मतलब उनको इस तरह से किया जाएगा कि आप दारू पीजिए ताकि आपका देर अर्थव्यवस्था बना रहेगा। अब इनमें दो टाइप की बात मेरे दिमाग में या मेरे जहन में आ रही है। पहला, अगर शराब से ही अर्थव्यवस्था मज़बूत होती है तो क्यों ना पूरे के पूरे देश में शराब को लीगल करके केवल शराब पिलाया जाए ताकि इकोनॉमिक बेहतर बनाया जा सके। इंडिया में भी हुआ था जब ये लॉकडाउन लगा था तो भारत सरकार लॉकडाउन में रुपया कमाने के लिए शराब का ठेके खुलवा दी थी। अब जब इस तरह के सिनारियो देश में बनेंगे, आप इमेजिन करिए कि देश का अर्थव्यवस्था तो बनेगा, लेकिन उसके पीछे कितनी सारी कमियाँ उजागर कर देती है सरकार की नाकाम पॉलिसी। उसके बारे में भी विचार करना पड़ेगा, लेकिन विचार करने करेगा कौन? आप और हम। लेकिन आप तो बने देशभक्त, आप तो पिएँगे शराब और बनाएँगे देश को इकोनॉमिक ग्रोथ देंगे आप। तो विचार करने के लिए बैठा कौन है? तो आप पीजिए शराब और बनाइए देश को विकासशील देश, शराब पी पी कर। और हमें, हम आपको बताते हैं कि एक्चुअल में आप शराब पीने से आपका देश तो चलेगा, लेकिन आप जब इसका एडिक्शन हो जाएँगे, तब आप जब अर्थव्यवस्था को मज़बूत दे देंगे तो आपके बाद जो अर्थव्यवस्था मज़बूत हो जाएगी तो उसके बाद आपके जो अर्थव्यवस्था मज़बूत किए किए हो, होए, होने वाले व्यक्ति जिन्होंने शराब का ठेका लिया है, वही आपका जब आपको कोई लीवर उवर का कुछ प्रॉब्लम हो जाएगा, शराब पीने के बाद जो बीमारी होती है, वो प्रॉब्लम होगा, तब आपसे वही फिर से उसी तरह से पैसा लूटेंगे, जैसे अभी अर्थव्यवस्था मज़बूत करने के नाम पे लूटा जा रहा है। तो आप समझिए, देश बचाना है, अपना शरीर बच, शरीर बचाना है या परिवार बचाना है, या तो फिर इकोनॉमिक ग्रोथ ही बेहतर।